कर लिया है खाना हमने बना दिया है बना पावभाजी बना जाज़े बनाएं जट पर लिए रेशिपी है अगर सारे सामगरी अपने पास हैं तो अगर सामगरी नहीं है तो ठोड़े बहुत समान से भी बनागे बनाएं पाव भाजी बनाने के लिए यहां पर बोटाना हरा यहां पर फुलावर दो आलू यहां पर है तीन टमादर फटीवे अवर्डा मिल्चा रैसुन अद्रस यहां पर है धन्या तो यह सारी चीजों को हम कट कर लेते हैं तो यहां पर सारी चीजे मैंने काट ली है और इसे सारा मैंने धोबी लिया है तो यहां पर मैंने कुकर को रख दिया है गैस को अन कर लेते हैं कुकर को हम गरम कर लेते हैं तो कुकर हमारा गरम हुगया है तो हम इसमे थोड़ा सा तेल डाल देते हूं सबजियों को हम थोड़ा सा तड़का देखे फिर हम इसे उबारने के लिए तो थोड़ा सा मैं जीरा डाल रहे हूं कि बोगल से घताए हम पर दो से अजारा कि अजार की एंग कि भो उता हमारा लादा लोगल अजारा हमेर लोगल कि अजारा कि दोगल तो सच्जी में हम आधा जुलास के रखर पामी डाल देते हैं तो इसे हम घर्टर लगा देते हैं तो इसे हम सीती आने के छोड़ देते हैं तो इसे हम सीती आने के छोड़ देते हैं तो तेन सीती आने देते हैं तो तेन सीती आगे ही गैस को बज़ कर देते हैं से खंडा है तो हमारे सब्सक्राइब तो हम एक मेशर की हज़िक से इसे मेश कर लेते हूं इसी तरह यह से हमें मेश कर लिला है सारा मेश कर लेते हैं तो हम सारा इसे मेश कर चुके हैं तो हम आपैं मैंने सारे चीजे कठ कर ली है सिमला मिर्च, टमाड़, प्याज, कद्ध्धू कस्किया हुआ अदरक और कद्धू कस्किया हुआ, लेशी.. तो यह सारी चीजे हमें के यह वैदे लिआ हैं करभा कर दिए तो फेस्ट यहां मुल बटर डाल गहीं फोड़ा साथ तो छोड़ा सामने हम न अमल बटर डाला फिर टेल डाला है फिर हम लैस्ट डाल देजुए अध्रत इस तारी चीजों को हम लाल कर लेते हुँ अच्छे से तो यहां पे मैंने खरामी चालिया है पोबियम डाल लेते हैं और फिर हम प्याज डाल लेते हुँ प्याज को में रिश्टे से लाल करना है, उस दर्ण गोल्डन प्राउन करना है, जितना हमारा प्याज उस्था होगा उतने ही यह पावजीट की बनेगी, तो प्याज हमारा लाल होके है, तो हम सिद्ना मेर्च डाल रहेते हैं, प्याज दूखाइं, प्याज प्याज जेते हैं, तो हम छहे नितना है, चपक तो एकुना जेकेना, भाज हम पॉर ऑ desire the तो राक्सा समया पाउडर और मिच्चा पाउडर तो नमक डाल देते हैं तो हमने सब्जी में नमक नहीं डाला था इसलिए हम इसी में डाल रहे हैं साद अमिशा तो इस तमाटल को किमला मिच्चों में अच्छे से पका लेना हूँ तो प्रेंस यहां पाउगाजी मसाले लिया यह भी डाल देते हैं तो प्रेंस इसमें पोड़ा साँ पानी डाल देते हैं ताकि मारा मसाला चुछ से पकी जाए तो फिर से ढाब देते हैं तो प्रेंस धनिया का पती भी हम डाल देते हैं अब मसाला हमारा अपका रहा है अपर देख सकते हैं तो इसे और पका लेते हैं फोड़ा से तो मसाला हमारा पक्षका रहा है तो पड़िया जो है उगाल देते हैं तो अपका रहा हैं तो अपका रहा हैं अपका रहा हैं तो अपका रहा है तो अपका रहा है हमारा पाव भाजी बनके रडी हो गया अब हम जैस को बन कर देती हैं तो अपका रहा हम पाव को तलेंगे तो थोड़ा साइस पर आप मसाले को डालेंगे पने तो यह गर जैसे रहे रिस्टोरेंट में खाते हैं ऽ। उसी तरीकी से लगे गए और फिर हम इसे पाव को रख देते हैं ने पर एक का ओल पाव को रख देते हैं तो ज्यादा हमें गरम नहीं करना है पाव भाजी लगेगा तो आप लोग भी ट्राइए करना है ऐसे ही तो गयास को बन कर देते हैं पाव भाजी सर्फ कर देते हैं तो फ्रेंस हमारी पाव भाजी बनके रेडी हो गई है तो आईए आप लोग भी खा लीजिए और कैसा बना है बहुत टेस्टी दिख रहा है बन खाने में लग रहा है यह आप लोग देख सकते हैं तो मैंने इस पर आमूल बटर डाल दिया है और ब्रेड को भी पाव को मैंने करने कर दिया है तो आप लोग भी ट्राइए करना ठांडे में खाने में पहुत अच्छा लगता है हुआ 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 है तो फ्रेंज पाव भाजी हमने बना लिया किचन को भी साफ कर दिया है यहां पे है पाव भाजी बनाए थे जो बर्दैन सबने नाश्ता कर लिया है तो हम चले बर्तन दो लेते हैं तो फ्रेंज यहां का मैंने चद्दर चेंज कर दिया है तो यहां पे कंबल मैंने बिच्छा है जो पतलाव लाता है वह गरम रखता है यहां पे भी मैंने वही बिच्छा दिया है क्योंकि यहां बच्चे सोते हैं तो बहुत ठंड लगती है वो लोग को तो फ्रेंज यहां पे मैंने साफ सफाई कर दिया है सारा चद्दर बिच्छा दिया है यहां की बढ़ चुकी है चद्दर सारा चेंज करके और जो पतलाव ला कंबल आता है डबल गड़ का मैंने दोनों प्रेट के लगने तरिया है तो प्रेंट करते फिर मिलते हैं आपको नेक्स व्लोग में तब तो अगर मेरा व्लोग आप लोग को अच्छा लगते तो प्लीज लाइक शेयर कॉमेंट करना सब्सक्राइब करना तो गुद नाइट और ठंड बहुत लग रही थ झाल